चलिए आपके बुक का जितने भी हमने आ, जैसे हमने आउटस्टैंडिंग कर लिया, बैड डेट्स कर लिया, तो जो जो हमने पार्ट किए हैं एडजस्टमेंट, उस एडजस्टमेंट के बिहाफ पे हमारे सामने एक क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन को हम कर लेंगे, फिर आगे टू भी कंटिन्यू जाएंगे हम एडजस्टमेंट के ऊपर, ठीक है। विजुअलाइज जिनको नहीं है वो थोड़ा सा देखेंगे। बाकी आपके पास बुक्स है तो बुक्स के अंदर ये क्वेश्चंस अवेलेबल है। थर्ड, तो क्या क्या बना लेना है हमें, एक बना लेना है हमें ट्रेडिंग अकाउंट, थोड़ा एडजस्टमेंट करना पड़ेगा, और ओके न्यू फोटो नहीं है, आपको बुक्स लेनी पड़ेगी। आप बुक्स पे देखोगे सबसे पहले यही वर्ड लिखा हुआ है कि बुक्स की फोटो या पीडीएफ बनाओगे तो वो इलीगल है। तो कुछ कॉपीराइट्स के इशू की वजह से आपको इसके इमेजेस नहीं मिल सकती। आप खींच सकते हो अपने पास बुक रख के, तो बुक का मैं लिंक भी प्रोवाइड कर दूंगा। फाइनल अकाउंट है, ठीक है। और जो अगर ग्यारहवीं वाला आपको थोड़ा याद होगा ना अच्छे से तो कोई दिक्कत नहीं आएगी यहाँ पे। मैं थोड़ा सा जगह के लिए यहाँ पे सोच रहा हूँ कि भाई जगह बढ़िया से मिल जाए, एडजस्टमेंट हो जाए बस, और कुछ नहीं कर रहा मैं अभी। एक बार जगह का एडजस्टमेंट हो जाए, और ये सिर्फ आज आज की दिक्कत रहेगी, इसके बाद तो क्वेश्चंस प्रिंट आउट होके मिल जाएंगे।
चलिए थोड़ा मैं एडजस्टमेंट भी करूंगा, थोड़ा छोटा भी लिख सकता हूं, क्वेश्चंस भी दिख रहा है इसलिए थोड़ा सा। ये है हमारा बैलेंस शीट। आपने भी ऐसे ही पेजेस रखने हैं आमने सामने, ठीक है। लाइबिलिटी, अमाउंट, एसेट्स, और मैंने कहा कैलकुलेटर अलाउड है आपको तो आप खरीद लें। Trading and profit and loss, आपका पर्टिकुलर अमाउंट, अमाउंट देख लेते हैं कितना विजुअल है। चलिए सारा दिख रहा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर कुछ पार्ट ना दिखे तो आप बता दीजिएगा। सर बुक, हाँ बुक की मैं इमेज बता देता हूँ, एक बार दिखाओ, बुक में दिखा देता हूँ कैसा कलर है। जो लेटेस्ट वाली बुक है ना वो इस कलर का है। ये रहा आपके सामने बुक, और राइटर का नाम है जे आर मोंगा। आपके कॉलेज में भी यही बुक लगाई जाती है। दो बुक चलती है बेसिकली, एक जे आर मोंगा और एक चलता है बी के गोयल, और ज्यादातर कॉलेज में चलता है जे आर मोंगा, जो कि सिंपली मैंने वही फॉलो किया है। बाकी बुक्स कोई भी हो, कॉन्सेप्ट सेम रहता है, क्वेश्चन सेम है, क्वेश्चन थोड़े अलग हैं, चैप्टर सेम है, तो उससे फर्क नहीं पड़ता आपका, ठीक है। तो आपके सामने ये रहा क्वेश्चन। क्वेश्चन को हम एक एक करके पढ़ते जाएंगे और करते जाएंगे। करने का तरीका आप समझ लीजिए। पहले, सबसे पहले आपको ना एडजस्टमेंट पढ़ लेना है। एडजस्टमेंट अगर पढ़ें तो क्या कहता है, इंश्योरेंस प्रीपेड है, आपको दिख रहा होगा होपफुली, नहीं तो मैं कोशिश करता हूं कि और ज्यादा बड़ा करके दिखाऊं आपको, ठीक है। इंश्योरेंस प्रीपेड है, क्या दे रखा है आपको, इंश्योरेंस प्रीपेड। तो आप ध्यान दीजिएगा यहाँ पे जब इंश्योरेंस प्रीपेड है तो जब भी मैं इंश्योरेंस को लिखूंगा तो ध्यान रखूंगा। इलेक्ट्रिसिटी एक्रूड, एक्रूड का मतलब आउटस्टैंडिंग है, ध्यान रखूंगा। रेंट एंड रेट्स प्रीपेड, इसका भी ध्यान रखूंगा। प्रोविजन फॉर बैड डेट्स है, इसका भी ध्यान रखूंगा डेटर के ऊपर। तो टोटल चार एडजस्टमेंट है, पहले हमने ये पढ़ लेना है, ठीक है। इसके बाद एक एक करके करेंगे। सबसे पहले कैपिटल है तो कैपिटल कहाँ आ जाएगा, इस साइड में। और कैपिटल हमेशा अंदर की साइड रखना है क्योंकि इसमें हमें ऐड करना पड़ता है प्रॉफिट और या फिर लॉस, लेस करना पड़ता है। एट थ्री क्या है अमाउंट, eight three double eight seven, ठीक है ना। चलिए ये लिख लिया। सेल्स दे रखा है तो सेल्स बाय साइड में, ये भी इन साइड में रखिएगा, रीजन इस पे सेल्स रिटर्न हो जाता है, नहीं हुआ तो अच्छी बात है, लेकिन कई बार हो जाता है। तो टू फाइव नाइन आगे क्या है, eight seven two five nine eight seven zero, eight seven zero. मैं बाद में एडजस्टमेंट कर दूंगा इसका, अभी मैं अमाउंट लिख रहा हूं, ठीक है। Eight seven zero, eight seven zero, ठीक है। बाद में मैं इसको एडजस्ट कर दूंगा क्योंकि क्वेश्चन मैं साइड कर दूंगा, और जहां तक मुझे लग रहा है क्वेश्चन साइड तो हो सकता है। चलिए साहब, क्वेश्चन तो साइड हो ही सकता है, ठीक है। अगर क्वेश्चन साइड हो सकता है तो ये फॉर्मेट भी साइड हो सकता है हमारा। थोड़ा बहुत जगह बन गई अब तो, और ये हो सकता है तो फिर ये भी हो सकता है, ठीक है। ए, चलिए अब बता दीजिए एक बार दोबारा सील क्या है, मैं प्रॉपर लिख देता हूँ। Two five nine eight seven zero, ठीक है, प्रॉपर लिख लिया हमने। ये भी हमने कैपिटल भी लिख लिया है, सेल्स भी लिख लिया है। अब क्रेडिटर, क्रेडिटर उन्नीस आठ सौ चालीस, तो यहां लिख दीजिए क्रेडिटर। कोई एडजस्टमेंट नहीं है तो सीधा लिख देंगे हम, ठीक है ना। तो याद रखिए जिसके ऊपर एडजस्टमेंट यानी जिस पार्ट पे आपको माइनस या प्लस करना है तो वो तो कॉलम के अंदर ही रखना है, जैसे इसमें अमाउंट के अंदर ही रखना है, लेकिन जिसके ऊपर आपको माइनस प्लस कुछ करना ही नहीं है तो डायरेक्टली लिख सकते हो, ठीक है ना। आगे देखते हैं sir, return out. Return outward का मतलब होता है परचेज, सेल्स, एक होता है सेल्स रिटर्न, एक होता है परचेज रिटर्न। तो मैं यहां लिख देता हूं परचेज रिटर्न को, परचेज रिटर्न को हम रिटर्न आउटवर्ड भी बोलते हैं, और सेल्स रिटर्न को हम रिटर्न इनवर्ड भी बोलते हैं, ठीक है। आगे कहता है provision for bad debts, bad debts का प्रोविजन है आपका। रिटर्न आउटवर्ड नहीं लिखा ना, पहले परचेज रिटर्न है तो सबसे पहले टॉप पे लिख देते हैं, ओपनिंग स्टॉक होगा तो लिख देंगे, सबसे पहले लिखना है ये चीजें, ध्यान रखिएगा। नहीं दे रखा कोई बात नहीं, जीरो लिख देंगे, लेकिन लिख लीजिएगा। फिर क्या लिख लेते हैं, टू परचेज, नहीं पता लेकिन रिटर्न दे रखा है तो लेस कर देते हैं रिटर्न। सर रिटर्न कितने का दे रखा था हमें, तेरह हजार चार सौ सात।
अब मेरा मानना है कि कई बार एग्जामिनर ना ऐसा अमाउंट जानबूझ के देगा और इससे थोड़ा सा ना क्वेश्चन तो आसान रहता है लेकिन टाइम ज्यादा ले लेता है ये, क्योंकि कैलकुलेटिव वही तेरह हजार होता है हम फटाफट लिख लेते हैं। अब तेरह हजार चार सौ सात बड़ा ध्यान से देखना पड़ेगा। प्रोविजन फॉर बैड डेट्स, अब बताओ प्रोविजन फॉर बैड डेट्स जो है वो ट्रायल बैलेंस के अंदर है या ट्रायल बैलेंस के बाहर है? देखने को तो अंदर है ये वाला पॉइंट, बाहर भी है उसको छोड़ो, अंदर है। तो मैंने आ, नोट में लिखवाया था कि जब ट्रायल बैलेंस का होगा तो कहाँ लिखेंगे, प्रॉफिट एंड लॉस में। इसके लिए बस दस लाइन छोड़ देते हैं यहाँ से यहाँ तक, और कहाँ जाएगा, डेबिट में या क्रेडिट में? तो मैंने इसको बताया था कि provision for doubtful debt credit जाएगा, और मैंने कई बार आपसे बोला था कि मैं गलत नहीं हूं, मैं गलती नहीं कर रहा हूं, इस बात का ध्यान रखिएगा आप, ठीक है। तो बाय साइड में आ गया, क्रेडिट में आ गया। इसके बाद आगे देखा जाए तो डिस्काउंट अलाउड तेईस सौ छह रुपए का, तो ट्रेडिंग का पार्ट है तो टू डिस्काउंट तेईस सौ छह रुपए। इसके बाद क्या गिवन है सर, डिस्काउंट रिसीव गिवन है सत्रह सौ पचास, तो ये तो इनकम हो गया सर, तो बाय साइड में आ जाएगा बाय डिस्काउंट। अब सर आप अलाउड और रिसीव तो लिख नहीं रहे, क्रेडिट का मतलब ही रिसीव है और डेबिट का मतलब ही अलाउड है, तो मेरे पास स्पेस नहीं है इसलिए नहीं लिख रहा, और नहीं भी लिख रहा तो कोई इससे गलत नहीं हो जाएगा। सत्रह सौ पचास रुपए, ठीक है। इसके बाद परचेज दे रखा है, कितना दे रखा है, एक लाख छह सौ अस्सी रुपए परचेज, ये माइनस का होगा तो ब्रैकेट निशान लगा देंगे, ठीक है ना। इसके बाद आगे चलते हैं, रिटर्न इनवर्ड है, सेल्स रिटर्न आ गया हमारे पास, तो बाय सेल्स रिटर्न कितने का है, पांच हजार छह सौ चौबीस रुपए का, ठीक है ना। जैसे जैसे अमाउंट मिलता जा रहा है हम लिखते जा रहे हैं। इसके बाद कैरिज आउटवर्ड, अब ध्यान रखिएगा कैरिज इनवर्ड भी होता है और कैरिज आउटवर्ड भी होता है। जो कैरिज इनवर्ड होगा वो क्या होगा, ट्रेडिंग का पार्ट, और आउटवर्ड क्या होगा, पी एंड एल का। हमने किया था जब स्टार्टिंग में देखा था, तो यहाँ पे आ जाएगा टू कैरिज, कितने रुपए का है, चार हजार पांच सौ बासठ रुपए, ठीक है। इसके बाद ड्राइंग है, ड्राइंग क्या होता है, अठारह चार सौ चालीस, लेस कर देंगे यहां से कैपिटल में से अठारह हजार चार सौ चालीस, ठीक है। आप अगर अमाउंट सारा बड़े ध्यान से फिल करते हो, टोटलिंग थोड़ा पेशेंस रख के, भागना नहीं है, तो हमेशा मैच हो जाएगा। अगर आप वही चीज जल्दी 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 मैच ही करना है तो फिर मैच नहीं होता। ये कैरिज इनवर्ड ग्यारह आठ सौ तीस, तो यहाँ आ जाएगा कैरिज ग्यारह हजार आठ सौ तीस रुपए। इसके बाद क्या दे रखा है, रेंट रेट्स, और इस पे हमें याद है एडजस्टमेंट था तो मैं रेंट लिख देता हूं।
कितने रुपए का रेंट? पच्चीस हजार नौ सौ तिहत्तर। मैंने अंदर इसलिए लिखा, मैंने एडजस्टमेंट पहले ही पढ़ लिया था। इलेक्ट्रिसिटी, इस पे भी एडजस्टमेंट है, तो आपने जब भी एडजस्टमेंट होगा तो तीन लाइन छोड़ना है, एक तो ये, एक एडजस्टमेंट, एक टोटल के लिए, तो थोड़ा सा गैप देके चलना है। इलेक्ट्रिसिटी बताइए कितने का है? ग्यारह हजार दस रुपए, ठीक है ना, ग्यारह हजार दस रुपए, ये भी हो गया हमारा, ठीक है। इसके बाद पोस्टेज एंड टेलीफोन स्टेशनरी, तो इसके ऊपर कोई एडजस्टमेंट नहीं है, थोड़ा नीचे लिख देते हैं। कितने रुपए? दो हजार चार सौ दस रुपए, ठीक है। इसके बाद एडवर्टीजमेंट है, कोई एडजस्टमेंट नहीं है, तो एडवर्टीजमेंट भी यहीं आ जाएगा, टू एडवर्टीजमेंट, कितने रुपए? पांच हजार नौ सौ अस्सी। इसके बाद दे रखा है सैलरी एंड वेजेस, ध्यान दीजिएगा पहले शब्द सैलरी है फिर शब्द वेजेस है, तो पहले सैलरी है तो इसका मतलब हमारा पी एंड एल का पार्ट है, अगर वेजेस और सैलरी होता तो ट्रेडिंग का पार्ट होता। तो सैलरी दे रखा है तो मैं यहीं लिख देता हूं, जगह है सैलरी एंड वेजेस, कितने रुपए हैं? कितने? अड़तीस हजार पांच सौ इक्कीस, ठीक है। अब इसके बाद बेड डेट्स दे रखा है, तो ये बेड डेट्स कहाँ जाता है? दो हजार आठ रुपए, आपको बताया था बेड डेट्स कहाँ जाएगा। थोड़ा और साइज रिड्यूस करना पड़ेगा, चलिए मैं ऊपर कर देता हूँ क्योंकि नीचे का जब यूज होगा तो देखेंगे, आपको तो दिखाना है सारा। बेड डेट्स यहाँ आ जाएगा, टू बेड डेट्स कितने रुपए हैं? दो हजार आठ रुपए का है, ठीक है। कैश इन हैंड, ये तो एसेट्स का पार्ट है तो मैं कैश लिख देता हूँ, नीचे लिख देता हूँ आपको दिखाने के लिए। कितने रुपए हैं? पाँच सौ चौंतीस रुपए। कैश एट बैंक चौवालीस सौ चालीस, तो बैंक है हमारा चौवालीस सौ चालीस। स्टॉक देखो दे दिया पंद्रह हजार छह सौ चौवन रुपए, तो पंद्रह हजार छह सौ चौवन रुपए, तो यहाँ आ जाएगा पंद्रह हजार छह सौ चौवन रुपए, लिख दिया मैंने। इसके बाद क्या दे रखा है हमारा? डेटर दे रखा है, तो डेटर इस साइड आएगा, बाय डेटर। और आपको याद है मैं शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूं, डेटर है हमारा चौ-, चौबीस हजार पांच सौ, इसके ऊपर एडजस्टमेंट है तो इसलिए मैं अंदर की साइड लिख रहा हूं इसको, ठीक है। डेटर के बाद आपका फिक्सचर एंड फिटिंग्स, तो एसेट्स होता है, फिक्सचर एंड फिटिंग्स क्या हो गया? एसेट्स कितने का हो गया? एक लाख दो हजार नौ सौ नब्बे, कोई एडजस्टमेंट नहीं है, सीधा बाहर लिखो। प्रोविजन फॉर depreciation, अब याद रखना प्रोविजन फॉर depreciation हालांकि अभी बताया नहीं तो मैं अब बता भी देता हूँ प्रोविजन फॉर depreciation का क्या काम रहता है। तो हमने एडजस्टमेंट कितने कर लिए थे सर? एडजस्टमेंट छह कर लिए थे, आ, छह कर लिए थे ना, छह ही थे, सात। अब देख लो प्रोविजन फॉर depreciation, प्रोविजन फॉर depreciation. इसका भी मैं अभी आधा ही पार्ट लिखूंगा, पूरा नहीं लिखूंगा मैं। अब ये दो जगह हो सकता है आपको देखने को मिल सकता है। जनरली हम दो जगह कहाँ बोलते हैं, हो सकता है ट्रायल में हो और हो सकता है कहाँ हो, बताओ, एडजस्टमेंट में। एडजस्टमेंट में अगर ट्रायल बैलेंस में हुआ तो क्या करेंगे और एडजस्टमेंट में हुआ तो क्या करेंगे। अगर ट्रायल बैलेंस में हुआ तो प्रोविजन फॉर depreciation दे रखा है, तो आपके पास दो ऑप्शन अवेलेबल है, ठीक है ना। यहाँ पे आपके पास दो ऑप्शन आ जाते हैं। मैं बोलूंगा, मैं ये करूंगा और आपकी इच्छा है आप कोई भी कर सकते हैं। एक तो आप इसे दिखा दीजिए बैलेंस शीट के लाइबिलिटी साइड, ठीक है ना। प्रोविजन फॉर depreciation कभी भी हमारा प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में नहीं जाता, ध्यान रखिएगा। दूसरा आप क्या कर सकते हैं, लेस कर सकते हैं फ्रॉम एसेट, जिस एसेट्स के ऊपर है वहां से आप लेस कर दीजिए। दो ऑप्शन अवेलेबल है, क्या करिए, एक, एक आप कर दीजिए यहाँ पे और दूसरा लेस कर दीजिए एसेट से, दोनों में से कोई, ये मैं कह देता हूं यहाँ पे बीच में लिख भी देता हूं, और, और का मतलब या तो ये फॉलो करिए, ये फॉलो करिए, आपकी इच्छा है। अगर एडजस्टमेंट में हुआ तो दो एंट्री होनी तय है, ठीक है। एडजस्टमेंट में हुआ तो दो एंट्री होनी तय है। आप क्या करिएगा, एक माइनस कर दीजिए, आ, एक दिखाइएगा आप लेस, यहां पे भी दो कैटेगरी है, दो पार्ट कर सकते हो आप, ठीक है ना। आ, एक तो, आ, प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में तो जाएगा, ये तो फिक्स हो गया डेबिट साइड, ये तो होगा। अब सर अगर प्रॉफिट एंड लॉस के पार्ट में डेबिट चला गया तो दूसरा ऑप्शन अगेन आपके पास यही वाले आ जाएंगे, या तो आप लाइबिलिटी में दिखा दीजिए या कर दीजिए लेस फ्रॉम एसेट्स, यानी यहां पे आपके दो ऑप्शन और आ गए, या तो दिखा दीजिए बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में। जब तक मैं करके नहीं दिखाऊंगा ना लाइबिलिटी एसेट्स वाला आपको समझ में नहीं आएगा। दूसरा दिखा दीजिए, आप क्या कर दीजिए लेस फ्रॉम, अभी आएंगे आगे इस टाइप के क्वेश्चन तो हम देखेंगे वहां पे कैसे क्या करना है, ठीक है। तो अभी हमारे पास फिलहाल, मैं अभी इसको ज्यादा डिटेल में नहीं समझाऊंगा क्योंकि मैं इसके ऊपर अलग से कराऊंगा फिर मैं। अभी हमारा ट्रायल में है तो आपके पास दो ऑप्शन है, या तो लेस कर दीजिए एसेट्स में या दिखा दीजिए लाइबिलिटी में, ठीक है। तो आ जाइए, चलिए। तो हमारे पास दे रखा है क्या sir, provision for doubtful debts दे रखा है, और किसके ऊपर है प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स, देखो आप किसके ऊपर है हमारा, फर्नीचर एंड फिक्सचर। तो आपके पास दो ऑप्शन है, या तो फर्नीचर एंड फिक्सचर में से माइनस करो। अब मेरे पास जगह नहीं है तो दूसरा ऑप्शन मैं इधर ले लेता हूँ, and for doubt provision for depreciation कितने रुपए का है, तिरसठ। अब इससे ना आपकी किताब का आंसर बैलेंस शीट के टोटल में फर्क आएगा, क्या पता बुक वालों ने इधर माइनस किया होगा तो तिरसठ से कम आएगा आंसर, लेकिन दोनों ही आंसर हंड्रेड परसेंट वैलिड माने जाते हैं और हंड्रेड परसेंट ठीक है। ऐसा नहीं कि कोई आंसर आप बोलोगे ये तो गलत हो गया, ठीक है। इसके बाद क्या कहता है सर, depreciation. Depreciation कहता है बारह जीरो चौहत्तर, तो डेप्रीशिएशन तो सर खर्चा है, तो डेप्रीशिएशन तो नॉर्मल खर्चा है, आपको डेप्रीशिएशन कहाँ लिखना है, टू डेप्रीशिएशन। मैंने आपको बताया था कितने आगे, बारह जीरो चौहत्तर, याद होगा मैंने बताया था ना डेप्रीशिएशन का, करवाया नहीं करवाया अभी हमने, ये करवा रखा है। ये देखो, अगर ट्रायल में है तो पी एंड एल के डेबिट में लिख दो और एडजस्टमेंट में है तो ये कर दो, सिंपल सा हमने कर रखा है ये, ठीक है। आ जाइए आगे, आगे चलते हैं सर। इसके बाद क्लोजिंग स्टॉक है। अब कौन बताएगा मुझे ये क्लोजिंग स्टॉक की क्या एंट्री करेंगे, बताओ। क्लोजिंग स्टॉक का क्या किया जाए बताइए फटाफट। बैलेंस शीट के एसेट साइड में आ जाएगा, बैलेंस शीट के एसेट्स में मैं क्लोजिंग स्टॉक लिख देता हूं। कितने रुपए आ गए, सत्रह। और, और बताओ, जितने बच्चे लाइव हैं वो भी बताएँ भाई। भाई कॉन्टैक्ट नंबर डोंट शेयर, फिर मैं यहाँ से चैट ब्लॉक कर दूँगा उसका। बताइए आप। बस एक ही जगह एंट्री जाएगा आपका बैलेंस। अब आप खुद सोचो ना कहाँ गिवन है, ट्रायल बैलेंस के तो एक ही जगह जाएगा, दिमाग ही नहीं लगाना दूसरी एंट्री कहाँ होना है, एक जगह लिख दिया। क्या कहा था, ट्रायल बैलेंस के अंदर होता है तो एक एंट्री, ट्रायल बैलेंस के बाहर होता है तो दो एंट्री, और बाहर होता तो ट्रेडिंग में जाता। बच्चे बहुत बड़ी गलती करते हैं कि वो क्योंकि क्लोजिंग स्टॉक शुरू से पता होता है एस, एसेट्स में ट्रेडिंग में, एसेट्स में ट्रेडिंग में, तो वो भूल जाते हैं कि ट्रायल बैलेंस के अंदर, और पेपर में वो करेंगे गलती फिर मिसमैच हो जाएगा उनका, ठीक है। अब एडजस्टमेंट कर लेते हैं, चलो एक एक करके पढ़ लेते हैं। एडजस्टमेंट में अलग कलर से कर लेता हूँ। इंश्योरेंस कितने हैं, प्रीपेड है ग्यारह सौ बीस रुपए, तो प्रीपेड का क्या बताया था, माइनस हो जाएगा, तो रेंट रेट्स एंड इंश्योरेंस था तो लेस हो जाएगा हमारा प्रीपेड। कितने रुपए, ग्यारह सौ बीस रुपए। और दूसरी एंट्री कहाँ बताया था, एसेट्स में आ जाएगा प्रीपेड ग्यारह सौ बीस रुपए, ठीक है। इसके बाद इलेक्ट्रिसिटी एक्रूड है, यानी दिया नहीं है, तो इलेक्ट्रिसिटी में ऐड हो जाएगा।
कितने रुपए एक्रूड है? 1360। एक्रूड का मतलब भी आउटस्टैंडिंग होता है, ये माइनस हो गया तो दूसरा लाइबिलिटी में चला जाएगा एक्रूड 1360। इसके बाद है रेट्स हैव बीन प्रीपेड। अब देखो हमारा ना एक ही वर्ड था, अगर ध्यान से देखो तो कहाँ गया, कहाँ गया, कहाँ गया, आ, ये था रेंट, रेट्स एंड इंश्योरेंस, तीनों एक ही में है। तो अब पहले तो उसने इंश्योरेंस बोला तब इसमें से माइनस कर दिया, अब बोल रहा है रेट्स, तो रेट्स भी इसी में से ही माइनस होगा, ध्यान दीजिएगा क्योंकि इसी के अंदर है वो जुड़ा हुआ। तो लेस रेट्स प्रीपेड, कितने रुपए का प्रीपेड है? कुछ बच्चे कहेंगे सर इकट्ठा जोड़ के कर सकते हैं, नहीं अलग अलग करना है। कितने हैं? 435। और यहाँ पे लिखोगे रेट्स प्रीपेड, प्रीपेड रेट्स। अब ये होता क्या है, कितने हैं? अब देखो रेंट, रेट्स एंड इंश्योरेंस, भैया ये तीन तीन नाम क्यों जोड़ दिया, एक सवाल ये मन में आना चाहिए आपके। रेंट तो पता है मकान का किराया, अब ये रेट्स क्या होता है? रेट्स ना टैक्स के लिए लगाया जाता है। अब सर टैक्स कौन सा? देखो आपका ना हाउस टैक्स नाम का एक होता है पॉइंट कि आपको हाउस टैक्स देना होता है। तो कभी भी मकान किराए पे लेता है ना कोई किराएदार, या हम किराएदार एज अ मकान लेंगे तो मकान मालिक क्या बोलता है, भाई मकान का किराया भी तुम्हें देना है, बिजली बिल भी तुम्हें देना है, यही होता है ना। तो सेम कई जगह पे हाउस टैक्स होता है और कई जगह पे नहीं होता। जहाँ हाउस टैक्स लगाती है गवर्नमेंट वहाँ पे बोलती है भाई मकान का किराया भी तुझे ही देना है, टैक्स भी तुझे ही देना है, और बिजली बिल, पानी बिल सब तुझे ही देना है, ठीक है ना। तो उस सिचुएशन में अब उस जहाँ पे, अ, हाउस टैक्स लगता है उसके लिए क्या हो गया, रेंट एंड रेट्स। तो रेंट किराया और रेट्स क्या हो गया, टैक्स, जो कि हमें देना ही देना है। उसके बाद इंश्योरेंस, कई बार हमें मकान का इंश्योरेंस भी कराना पड़ता है अपने बिजनेस के प्रेमिसेस का, तो वो इंश्योरेंस भी, तो इसलिए इसका नाम हो गया रेंट, रेट्स एंड टैक्सेस, इकट्ठा बोल देते हैं, ठीक है। हालाँकि बहुत लोगों को पता नहीं होता रेट्स वर्ड क्यों लगाते हैं, बस बोल देते हैं रेंट एंड रेट्स एक ही चीज है, लेकिन रेट्स होता है हाउस टैक्स, दिया जाता है, हर जगह दिया जाता है, लेकिन ये बहुत एक फ्यू अमाउंट होता है, बहुत कम अमाउंट होता है। जैसे कि अगर एक घर है तो वहाँ का हाउस टैक्स मान लो साल का हजार रुपए ऐसे आएगा, तो आप उसको ना रेंट से सेपरेट नहीं कर सकते। रेंट आपका तीस हजार है और हजार रुपए आपका हाउस टैक्स आ रहा है, तो महीने का दो तीन सौ रुपए पड़ रहा है मेरे ख्याल, तीन सौ, तीन सौ रुपए भी नहीं पड़ेगा मेरे ख्याल से, उससे लेस पड़ेगा। तो आप उसके लिए अलग से रेट्स का कॉलम बनाओगे तो अच्छा नहीं लगेगा, तो वो क्या करते हैं रेंट के अंदर ही ऐड कर देते हैं, पूरे साल का रेंट और प्लस पूरे साल का टैक्स एक इकट्ठा दिखा देते हैं। तो इसलिए यहाँ पे आ गया रेट्स का पार्ट, ठीक है। समझ में आई ये रेट्स क्या होता है, ये हाउस टैक्स होता है।
इसके बाद क्या दे रखा है, provision for doubtful debts three percent on debtor, तो माइनस कर देते हैं यहाँ से। क्या क्या करते थे प्रोविजन का, पी एफ डी, देखो मैंने लिखवाया था एडजस्टमेंट में, थ्री परसेंट माइनस कर देंगे तो थ्री परसेंट कितना आएगा, कितने हमारे चौबीस पांच सौ, सात सौ पैंतीस रुपए। अब इसको माइनस करेंगे, दूसरी एंट्री कहाँ जाएगी बताओ, provision for doubtful debts profit and loss के डेबिट में जाएगी या क्रेडिट में, डेबिट में, टू पी एफ डी। आप ध्यान देना बुक वालों का आंसर पी हमारा नेट प्रॉफिट ठीक आएगा। कई बच्चे ना बुक के वर्ड टू वर्ड टैली करने की कोशिश करते हैं, तो हर किसी का एडजस्टमेंट और करने का थोड़ा तरीका अलग होता है। बुक वाले क्या करते हैं, इसी प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स में से माइनस प्लस करके दिखाते हैं। आप अभी देख लेना सॉल्यूशन, और मैं सिंपल चलता हूं जिसमें बच्चों को कोई दिक्कत ना आए, तो इसलिए जो है मैंने सिंपल अपना एक बना रखा है, इसे डेबिट में लिखेंगे, इसको क्रेडिट में लिखेंगे। तो कितने रुपए का आ गया हमारा, सात सौ पैंतीस रुपए। लेकिन हाँ आंसर एक रत्ती भर भी फर्क नहीं आएगा नेट प्रॉफिट में। कहीं सोचो मैं अपने अलग तरीके से कर रहा हूं तो आंसर भी सर का अलग आएगा, ऐसा नहीं है, आंसर तो हमेशा सेम होगा। हमने सारा का सारा एडजस्टमेंट कर लिया और एडजस्टमेंट का डबल एंट्री भी कर लिया। अब टोटलिंग करने का भी एक प्रोसेस होता है जो कि आप देख लीजिए। मैं इसको थोड़ा सा कम कर देता हूं, आपको दिख रहा है या नहीं दिख रहा है, आई डोंट नो, थोड़ा बढ़ा देते हैं ना। चलिए टोटलिंग करता जाऊंगा और लिखता जाऊंगा, टोटलिंग वाइट से करके लिख देते हैं। तो सबसे पहले एक पैंतीस छः सौ अस्सी माइनस में तेरह चालीस सात, तो ये आ गया one triple two seven three. थोड़ा पेशेंस रख के धीरे धीरे टोटल करना है, जल्दबाजी करेंगे गलत हो जाएगा। Two five nine eight seven zero minus में छप्पन चौबीस, ये आ गया टू फाइव फोर दो सौ छियालीस। ठीक है, अब टोटल कर लेते हैं, यही आएगा टू फाइव फोर दो सौ छियालीस, टू फाइव फोर दो सौ छियालीस। अब माइनस कर देंगे इसमें से, minus one five six five four, minus one triple two seven three, minus एक एक आठ सौ तीस। तो ग्रॉस प्रॉफिट हमारा आ गया, चेक कर लीजिए, जीपी आ रहा है मेरे पास तो एक सौ चार चार सौ नवासी, चेक करिए। ठीक है, ग्रॉस प्रॉफिट। अब पता है क्या है, कई बार ना हम ग्रॉस प्रॉफिट को जीपी भी लिख देते हैं, तो मैं शॉर्ट फॉर्म यूज करूंगा, लेकिन मैं आपको सजेशन करूंगा पेपर में आप शॉर्ट फॉर्म मत यूज करना। आपने क्या लिखना है, पूरा ग्रॉस प्रॉफिट, और ये ग्रॉस प्रॉफिट उठा के इधर लिखना है। ठीक है, बाय ग्रॉस प्रॉफिट one zero four four eight nine. ठीक है, अब इसका टोटल यहीं आ जाएगा हमारा।
One zero four four eight nine, one zero four four eight nine. अब यहाँ क्या आएगा, to net profit, to net profit एक एक करके माइनस करते हैं, पहले प्लस कर लेते हैं। पाँच सौ बारह, सत्रह सौ पचास, मैंने गलत कर दिया यहाँ, टोटलिंग करे बिना लिख दिया मैंने, ठीक है। तो इसका टोटल कुछ और आ रहा है सर, क्या आ रहा है, एक सौ छः सात सौ इक्यावन, एक सौ छः सात सौ इक्यावन, यानी एक लाख छः हजार सात सौ इक्यावन। हाँ हाँ, बुक का नहीं, हम नेट प्रॉफिट, मैंने बोला ना बुक के टोटल पे मत जाओ, नेट प्रॉफिट पे जाओ आप। अब इसमें से माइनस कर देते हैं एक एक करके धीरे धीरे, ठीक है। क्या है, पच्चीस नौ सौ तिहत्तर। कुछ बच्चे चेक करेंगे बुक से, सर ये तो टोटल नहीं मैच हो रहा। हम टोटल थोड़ी मैच करने के लिए बैठे हैं, हम आंसर देखेंगे ना। माइनस चौवन पैंतीस, उन्नीस चार सौ अठारह, उन्नीस चार सौ अठारह, ग्यारह जीरो वन जीरो, माइनस में तेरह सौ साठ, ये आ गया छियानवे पचास, ठीक है। तो एक सौ छः सात सौ इक्यावन माइनस अड़तीस पाँच सौ इक्कीस माइनस तेईस जीरो छः माइनस पैंतालीस बासठ माइनस उन्नीस चार सौ अठारह माइनस छियानवे पचास माइनस चौबीस दस माइनस उनसठ अस्सी माइनस दो हज़ार आठ माइनस एक सौ बीस चौहत्तर माइनस सात सौ पैंतीस, ये आ गया nine zero eight seven, nine zero eight seven. ये प्रॉफिट चेक करिए आप, छः हज़ार आ रहा है, nine zero eight seven, six thousand आ रहा है ना, कितना बताना क्या आ रहा है, थ्री सिक्सटी सेवन। मैंने कोई टोटल माइनस सत्ताईस सौ बीस रुपये, हम्म, सत्ताईस सौ बीस रुपये देखो कोई छोड़ा तो नहीं है आपने, एक मिनट, अड़तीस पाँच सौ इक्कीस, तेईस सौ छः, पैंतालीस बासठ, उन्नीस, ओहो ये पता है क्या करा मैंने, ये देखो हमने माइनस कर दिया है, जबकि एक्रूड क्या होना है, इसको प्लस होना है, ठीक है, प्लस तेरह सौ साठ। अब आ जाएगा हमारा बारह तीन सौ सत्तर। मैंने सत्ताईस सौ ही बोल रहा था ना, ये सत्ताईस सौ का यही डिफरेंस था। अब चलिए चेक कर लेते हैं, एक सौ छः सात सौ इक्यावन माइनस अड़तीस पाँच सौ इक्कीस माइनस तेईस जीरो छः माइनस पैंतालीस बासठ minus one nine four one eight minus एक दो तीन सात जीरो माइनस चौबीस सौ दस उनसठ सौ अस्सी आठ, एक सौ बीस चौहत्तर ये आ रहा है, और माइनस सात सौ पैंतीस, तिरसठ सड़सठ, ये आ गया तिरसठ और सड़सठ। आप बुक में देखेंगे ना तो मैं सारी चीजें देखो बताते जा रहा हूँ कि बुक में ये होगा ये होगा। तिरसठ सड़सठ, तो बुक में जब आप देखेंगे तो प्रोविजन फॉर बैड डेट्स और बैड डेट्स का एडजस्टमेंट कुछ अलग तरीके से करा होगा, तो वो आपको नहीं ध्यान देना। आपने ऐसे सीखा है, आपका आंसर हमेशा एक्यूरेट होगा, क्योंकि उस केस में होता क्या है, वो इसमें से माइनस करते हैं ओल्ड प्रोविजन न्यू प्रोविजन। हम जब एडजस्टमेंट करेंगे ना दोनों वाला तो हमें समझ में आ जाएगा। तो मैं बता भी दूँगा बुक वाले ऐसे क्यों करते हैं और वहाँ क्या समस्या है। कई बार इधर भी आ जाता है आंसर, कई बार इधर भी आ जाता है, तो कंफ्यूजन है। मैंने सीधा बोला भाई ट्रायल में होगा तो इधर लिखना, वो ऑटोमेटिक अकाउंट में एडजस्ट हो जाता है, ठीक है। और ऐड कर देंगे नेट प्रॉफिट, और दैट इज आ जाएगा तिरसठ सड़सठ, तिरसठ सड़सठ, और ये आ गया नेट प्रॉफिट। लीजिए इसको टोटल कर लेते हैं, तिरसठ सड़सठ प्लस तिरासी अट्ठासी सात माइनस अठारह चार सौ चालीस, ये इकहत्तर आठ सौ चौदह, इकहत्तर आठ सौ चौदह। अब ये टोटल है, मैच नहीं होगा लेकिन एक साथ आएगा। क्यों? मे भी पॉसिबल है कि उन्होंने provision for bad debts furniture में से माइनस किया हो, तो ये भी पॉसिबिलिटी बन सकता है, ठीक है। उन्नीस आठ सौ चालीस, आपको हर तरीके की काउंटिंग आनी चाहिए, ये नहीं कि जैसे बुक में दे रखा है बस वही चीज करके सीखो आप। ये आ गया one fifty six, one fifty six zero चौंतीस। दूसरी साइड भी सेम आना चाहिए, नहीं तो फिर आपका गलत है। सात सौ पैंतीस, तेईस सात सौ पैंसठ प्लस एक सौ दो नाइन नाइन जीरो प्लस चौवन पैंतीस प्लस सत्रह पचास प्लस पाँच सौ चौंतीस प्लस एक दो तीन चार प्लस ग्यारह सौ बीस, ये आ गया एक सौ छप्पन। बुक वालों का देखो क्या है आपके पास, कितने हैं? सिर्फ 93 है। आप समझ रहे हो 93 क्यों है? क्योंकि ये जो हमारा ये तिरसठ हजार है ना, वो अगर आप यहाँ से तिरसठ हजार माइनस करोगे तो एग्जैक्टली 93 ही बनेगा, क्योंकि उन्होंने क्या करा, वो इधर से माइनस किया हुआ है। आप बुक में भी चेक कर सकते हो, तो इस वजह से है। जबकि प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन कहा गया है कि आप चाहे लाइबिलिटी में दिखा दीजिए चाहे एसेट्स में से, दोनों ही आंसर क्या माना जाएगा, एक्यूरेट माना जाएगा, ठीक है, क्लियर है।